बच्चों, आपने मानव स्वास्थ्य तथा रोग के अंतर्गत इसके पहले के हिस्से में आपने संक्रामक रोग और असंक्रामक रोगों के बारे में जाना था। तो जैसे कि आपने जाना कि संक्रामक रोग जो है बहुत सारे ऐसे वायरस और बैक्टीरिया के ज़रिए जो होता है तो ये बहुत ही घातक और खतरनाक होता है। इसके कारण जो है शरीर जो है बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है। आपने देखा था कि जैसे पोलियो है जिसके कारण तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है, ऐसे ही ट्यूबरकुलोसिस है, स्मॉल पॉक्स है, डिप्थीरिया है, टिटेनस है, हुपिंग कफ है, इस तरह की जो संक्रामक बीमारियां थी ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होती हैं। तो जब से ये बीमारियां यानी कहना चाहिए बैक्टीरिया या पैथोजेंस के ज़रिए होती थी, तब से ही वैज्ञानिकों ने इसके लिए जो है दवाइयाँ बनाना शुरू किया था। अब उन्होंने औषधि तो बनाई, लेकिन वो उस समय तक के लिए ही कहना चाहिए कि उसका वो उपचार कर पाती थी, लेकिन हमेशा के लिए कह लो कि उससे निजात पाना हो या छुटकारा पाना हो तो ये उन औषधियों के ज़रिए नहीं हो पाता था। तो इसी तारतम्य में वैज्ञानिकों ने इस तरह की वैक्सीन या औषधियाँ बनाई जो कि इस तरीके के जो संक्रामक रोग हैं उन पर जो है वो कंट्रोल किया जा सके या कहना चाहिए कि उससे बचाव किया जा सके। तो ये जो वैक्सीन है या टीका जो है, इस शब्द को आप अभी वर्तमान संदर्भ में भी बहुत सुन रहे होंगे, क्योंकि कोरोना वायरस के संदर्भ में जो है वैक्सीन तैयार हो रही हैं और आपने सुना होगा कि ब्रिटेन है, अमेरिका है या और कई देशों में इसके टीके लगने जो हैं वो चालू हो गए हैं। तो बच्चों, बायोलॉजी के एज ए स्टूडेंट होने के नाते आपको वैक्सीन क्या है, वैक्सीन किस तरीके से काम करती है, वैक्सीन के क्या-क्या प्रकार हैं, तो इनके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों वैक्सीन की। तो वैक्सीन क्या है? तो वैक्सीन जो है दरअसल जो पैथोजेंस हैं यानी जो रोग कारक हैं उनको किसी क्षीण या कहना चाहिए निष्क्रिय अवस्था में जो है वो शरीर में प्रविष्ट कराया जाता है और इनके ज़रिए जो है जो और ये पैथोजेंस जो हैं जो क्षीण या इनएक्टिव स्टेज में शरीर में जाते हैं, अब इनके विरुद्ध जो है हमारा बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो जो है एंटीबॉडीज़ बनाने लग जाता है, यानी प्रतिरोधकता क्षमता का विकास करने लग जाता है। तो इस तरीके से ये जो वैक्सीन के ज़रिए जो है बॉडी में जो है वो इम्यून सिस्टम जो है कहना चाहिए डेवलप किया जाता है। तो ये वैक्सीन है।
और इसी से संदर्भ में आपने वैक्सीनेशन इस टर्मिनोलॉजी को भी सुना होगा, तो इसके बारे में भी जानते हैं कि वैक्सीनेशन क्या है। दरअसल वैक्सीन को दिए जाने का जो प्रॉपर तरीका है वो वैक्सीनेशन है। तो ऐसे ही जैसे कुछ बीमारियाँ हैं, पोलियो है, स्मॉल पॉक्स है, डिप्थीरिया है, बीसीजी है, हुपिंग कफ है, तो इनके अगेंस्ट जो है, ये जो रोग है इनके अगेंस्ट में जो है, आप जानते होंगे छोटे बच्चा जब पैदा होता है तब से ये इनको जो है वैक्सीन दी जाती हैं। तो दरअसल ये वैक्सीन जो है वो दो या तीन डोज में दी जाती हैं। तो पहला डोज जो रहता है वो एक्चुअली इम्यून सिस्टम डेवलप करने के लिए दिया जाता है और सेकेंड और जो थर्ड है वो बूस्टर डोज कहलाता है। आ, ऐसे ही एक एग्जाम्पल की बात करते हैं, जैसे डीपीटी का टीका है, इसके तीन डोज लगते हैं, तो जो सेकेंड और थर्ड है वो बूस्टर डोज है। आ, बच्चों अब इसके मैकेनिज्म की बात करते हैं। जैसे हमने बात की थी कि ये वैक्सीन जो है किसी पैथोजन, माने जो रोग पैदा करने वाले हैं उनके जो पैथोजेंस हैं, कहना चाहिए कि वो क्षीण रहते हैं, कम प्रभावी रहते हैं, तो उनको निष्क्रिय अवस्था में जो है वो शरीर में प्रविष्ट कराया जाता है और उनके अगेंस्ट जो है हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो प्रोटीन का निर्माण करता है। इस प्रोटीन को ही एंटीबॉडीज़ कहते हैं। तो अब ये एंटीबॉडीज़ जो है हमारी बॉडी में डेवलप हो जाते हैं। अब आगे कभी जो है इन्हीं पैथोजन की कोई और अन्य प्रजाति यदि जो इफ़ेक्टिव मोड में है वो यदि अटैक करती है, तो चूंकि बॉडी में एंटीबॉडीज़ बन जाते हैं, तो वो जैसे ही एंटीजन यानी प्रविष्ट करते हैं तो ये एंटीबॉडीज़ जो हैं उनको ख़त्म कर देती हैं। तो इस तरीके से ये जो है वैक्सीन दी जाती है और वैक्सीनेशन का जो प्रोसेस है वो किया जाता है। बच्चों अब आपने वैक्सीन के बारे में जाना, तो अब वैक्सीन का जो आइडियल कैरेक्टर है वो क्या होना चाहिए उसको भी जानना ज़रूरी है। जैसे आप अभी सुन भी रहे होंगे कि जो कोरोना वायरस की जो वैक्सीन बन रही है उसका ट्रायल किया जा रहा है। तो चूंकि ट्रायल बहुत ज़रूरी होता है और किस तरीके से ये शरीर में मतलब प्रविष्ट करने के बाद इसका क्या साइड इफ़ेक्ट होगा, किस तरीके से ये काम करेगी, कितनी कारगर होगी, ये जानना ज़रूरी रहता है। तो इसलिए इस कोई भी वैक्सीन जो तैयार की जाती है उसको ट्रायल फेज़ में ले जाया जाता है और first phase, second phase, third phase, जब पूरा ट्रायल हो जाता है एंड लास्ट में जब देखा जाता है, यानी कि रिज़ल्ट देखा जाता है कि वो वैक्सीन जो है कितनी प्रभावी है, उसके बाद ही जो है मॉस एरिया में यानी बहुत ज़्यादा लोगों को जो है फिर उसको दिया जाता है। तो आइए जानते हैं कि उसके कैरेक्टर्स क्या-क्या होने चाहिए। तो जैसे कि पहली बात जो है उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बात, वो वैक्सीन जो है आ, क्या होनी चाहिए, सस्ती होनी चाहिए ताकि समाज के हर वर्ग के लिए आ, मतलब वो उसकी पहुंच हो सके, यानी वहाँ हर वर्ग के लोगों तक जो है वो इसका उपयोग कर सकें। और तीसरी बात देखें तो इसका इम्यून सिस्टम पर जो है बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। आ, फिर देखा जाए कि ये जो है इसकी अल्प मात्रा ही जो है वो काफ़ी होनी चाहिए ताकि वो जो है अल्प मात्रा ही जो है वो बॉडी को जो है कहना चाहिए इफ़ेक्टिव बना दे। और फिर जो है ये जो भी वैक्सीन दी जा रही है वो बहुत ज़्यादा प्रतिरक्षा प्रदान करने वाली हो, यानी कहना चाहिए लंबी अवधि तक जो है इसका आ, काम होना चाहिए। और देखा जाना चाहिए तो 100% वो कारगर हो, इफ़ेक्टिव हो। इस तरीके से ये जो वैक्सीन है उसके ये आइडियल कैरेक्टर्स हैं। अब ये जो वैक्सीन है इसके भी प्रकार हैं। आप सोच रहे होंगे इसके क्या प्रकार हो सकते हैं, तो इसको भी जानना ज़रूरी है। तो जैसे कि ये आ, तीन प्रकार की होती है, ट्रेडिशनल वैक्सीन है, प्योरीफाइड एंटीजन वैक्सीन है और एक और है रिकॉम्बिनेंट डीएनए वैक्सीन। तो पहला जो प्रकार है ट्रेडिशनल, जैसे आप नाम से समझ रहे हैं परंपरागत वैक्सीन। अब ये जो है जो संपूर्ण जो पैथोजन है, अब पैथोजन क्या है, जो बीमारी पैदा कर रहे हैं, वो जो पैथोजन है उस ऑर्गेनिज्म को पूरा यानी उसके पूरे बॉडी को जो है वो कहना चाहिए वो लिया जाता है। तो ये भी जो है यानी ये ट्रेडिशनल वैक्सीन जो है ये भी दो प्रकार की होती है। एक है लाइव वैक्सीन है और दूसरी है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन। अब लाइव में क्या किया जाता है कि जो पैथोजेंस हैं उसको निष्क्रिय अवस्था में कहना चाहिए या कहना चाहिए कि क्षीण अवस्था में या कमज़ोर अवस्था में जो है वो उसको शरीर में प्रविष्ट कराया जाता है। और जब ये प्रविष्ट कराया जाता है तो इसके अगेंस्ट में जो है एंटीबॉडीज़ पैदा होती हैं। ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होती है और पूरे जीवन पर्यंत जो है अगर ये इनका टीका लग जाता है तो वो फिर उन रोगों से जीवन पर्यंत जो है वो सुरक्षा हो सकती है। अब ये प्रकार कौन-कौन से हैं, तो ये जो है रेबीज़ है, एमएमआर है, पोलियो है, बीसीजी है, डिप्थीरिया है, इस तरीके के जो टीके लगते हैं वो लाइव वैक्सीन के अंतर्गत आते हैं। अब इसका जो दूसरा प्रकार है वो इनएक्टिवेटेड है। ये जो है कम इफ़ेक्टिव होती है क्योंकि इसको जो है इनएक्टिव करके या कहना चाहिए वो पैथोजेंस को नष्ट करके जो है वो तैयार किया जाता है और फिर बॉडी में जो है उसको प्रवेश कराया जाता है। तो ये जो वैक्सीन्स होती है वो कम समय के लिए कारगर होती हैं और इस तरह के जो टीके तैयार किए जाते हैं वो टाइफाइड और कॉलरा के टीके होते हैं। आप जैसे देखिए जो लाइव वैक्सीन है उसमें जो है वायरल डिसीज जो होती हैं उसके अगेंस्ट में जो है वो टीके तैयार किए जाते हैं। लेकिन जो इनएक्टिवेटेड वैक्सीन्स हैं उसके जो हैं वो बैक्टीरियल डिसीज जो है उन उसके अगेंस्ट जो है वो टीके तैयार किए जाते हैं। तो ये हो गया पहला प्रकार। अब दूसरा जो प्रकार है वो प्योरीफाइड एंटीजन है। इसको कैसे तैयार करते हैं? तो इसमें भी जो पैथोजेंस हैं उनके जो एंटीजेंस हैं उनको जो है कहना चाहिए उनकी बॉडी से निष्कर्षित करके एक्सट्रैक्ट करके उसको निकाला जाता है और उस एंटीजन को वो तैयार किया जाता है वैक्सीन के रूप में और फिर जो है उसको वो दिया जाता है। तो ये होते हैं प्योरीफाइड एंटीजन टीके। नेक्स्ट जो है वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए वैक्सीन है। अब ये नाम से ही आप जैसे समझ रहे हो कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के ज़रिए जो है ये डीएनए तैयार किए जाते हैं। ये जीन जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है आप अभी आपका जो सिलेबस है वो नेक्स्ट चैप्टर जो है वो इसी से संबंधित है, उसमें आप पूरा डिटेल में ही पढ़ेंगे। लेकिन अभी हम उसको थोड़े रूप में जान लेते हैं कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो है वो कैसे तैयार किया जाता है। तो इसमें भी जो क्या है वो वायरस में जो एक तरीके का जो प्रोटीन होता है आ, वो प्रोटीन जो कुछ होते हैं वो उसमें प्रतिरक्षात्मक क्षमता पैदा करने की जो है वो आ, वो कैपेसिटी होती है। तो वायरस में इस तरीके के प्रोटीन जो बन रहे हैं उनको बनाने वाले कोई ना कोई जीन है, तो उस जीन की पहचान की जाती है और वो जीन को कहना चाहिए जीन क्लोनिंग के ज़रिए जो है वो डेवलप किया जाता है। और ये प्रोसेस भी कैसे की जाती है, मान लो वो प्रोटीन पैदा करने वाला जीन की पहचान हो गई, जीन को निकाल लिया गया, तो इस जीन को जो है एशेरिकिया कोलाई या कोई होस्ट सेल में इंट्रोड्यूस कराकर उसी की जो जीन की जो है कॉपी तैयार की जाती है और इस तरीके से ये टीके तैयार किए जाते हैं। एक और टीका है एंटीबॉडीज़ सीरम टीका है।
अब इसमें क्या करते हैं, मान लो कोई जीव या कोई व्यक्ति, ऐसा नहीं है कि मनुष्य ही इन बैक्टीरिया वायरस से प्रभावित होते हैं, बहुत सारे जानवरों में भी जो है ये बैक्टीरिया वायरसेस जो हैं वो रोग पैदा करते हैं। तो यदि कोई जीव या मनुष्य जो है किसी रोग से, किसी पैथोजन से जो वो इन्फेक्टेड हो जाता है तो उसका सीरम निकालकर उसको यानी सीरम को जो है एज अ वैक्सीन के रूप में उपयोग किया जाता है। तो ये जो इस तरीके जो हैं सीरम टीके कहलाते हैं और ये टीके जो हैं ये भी कहना चाहिए कि आ, कम इफ़ेक्टिव होते हैं और इस तरह के जो भी आ, जिसके अगेंस्ट में लगाए जाते हैं उनको बार-बार लगाना पड़ता है। तो ये प्रतिरक्षा आ, कहना चाहिए या इम्यूनिटी जो है बॉडी में कम डेवलप या कम समय के लिए जो है वो पैदा करते हैं। तो इस तरीके के जो टीके हैं वो हैं एंटी रेबिस सीरम। तो ये जो दोनों टीके हैं वो एंटी सीरम टीके हैं। एक और टीके की मैं बात करना चाहूँगी कि जैसे कि किसी को सांप काट लेता है तो सांप के काटने पर जो इंजेक्शन लगाई जाती हैं तो वो भी इसी तरह की जो एंटी विनम का टीका तैयार किया जाता है और इस मतलब जो टीके में जो है उसके अगेंस्ट जो है वो एंटीबॉडीज़ उपस्थित रहते हैं, जिसके कारण जो है वो जो भी पेशेंट है वो बच जाता है।